पुलिस ने पाटी नदी फलिया में महुआ लहान जब्त कर मौके पर किया नष्ट, एक व्यक्ति पर मामला दर्ज। पाटी पुलिस अधीक्षक दीपक कुमार शुक्ला के निर्देशन व अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक आरडी प्रजापति, एसडीओपी रूपरेखा यादव के मार्गदर्शन में पाटी थाने क्षेत्र में लगातार अवैध गतिविधियों पर कार्रवाई की जा रही है। इस परिपालन में पुलिस टीम द्वारा कच्ची महुआ व जहरीली शराब पर कार्रवाई करते हुए बुधवार को पाटी के नदी फलिया में घर पर दबिश देकर कच्ची हाथ भट्टी महुआ शराब के साथ भारी मात्रा में लगभग 700 से 800 लीटर महुआ जब्त कर मौके पर लहान को नष्ट किया गया। साथ ही मौके से 20 लीटर कच्ची महुआ शराब जब्त की गई। इस दौरान आरोपी कुमार पिता लाला रावत उम्र 25 साल निवासी नदी फलिया पार्टी के खिलाफ आबकारी एक्ट की धारा चौंतीस ए में मामला दर्ज कर लिया है। थाना प्रभारी आर के लोवंशी का कहना है कि यह कार्रवाई लगातार जारी रहेगी। इस दौरान पुलिस टीम की सराहनीय योगदान रहा। विकासखंड में गौशाला को लेकर खंड पशु चिकित्सा अधिकारी प्रवीण जमरा ने कहा, बहुत जल्दी गौशाला बनेगी, प्रस्ताव गया है। पाटी विकासखंड में गौशाला की कोई व्यवस्था नहीं होने से बेसहारा पशु फुटपाथ पर प्लास्टिक खाने को मजबूर है। साथ ही रोड पर बेतरतीब बैठकर आवागमन बाधित करते हैं। क्षेत्र में बेसहारा पशुओं को लेकर कोई भी अधिकारी गंभीर नहीं है, जिसके चलते पाटी नगर के विभिन्न स्थानों पर इधर उधर भटकते रहते हैं। साथ ही रोड पर अनावश्यक रूप से डेरा जमा कर बैठ जाते हैं, जिससे आवागमन भी बाधित होता है। बुधवार को खंड चिकित्सा अधिकारी प्रवीण जमरा ने जानकारी देते हुए बताया कि अभी फिलहाल विकासखंड में गौशाला तो नहीं है, अभी शासन स्तर पर कुछ जगहों के नाम आए थे जहां पर गौशाला बनना प्रस्तावित था, लेकिन कुछ कारणवश शायद वह नहीं हो पाई, लेकिन बहुत जल्द विकासखंड में गौशाला संचालित करने की तैयारी कर रहे हैं। साथ ही बेसहारा पशुओं को लेकर कहा कि पशु मालिक के द्वारा पशुओं को छोड़ा जाता है, जिसके कारण बाजार में इधर उधर पशु भटकते रहते हैं। पशु मालिकों को मेरा आह्वान है कि अपने पशुओं को घर पर ही रखें, क्योंकि पशु को रखने के लिए विभाग के पास कोई व्यवस्था नहीं है। पशुओं को बाजार में छोड़ने पर कूड़ा करकट व प्लास्टिक खाते हैं, जिससे उनका स्वास्थ्य खराब हो रहा है और पाचन तंत्र में गड़बड़ आ रही है। साथ ही प्लास्टिक ज़्यादा खाने से उनके जीवन को भी खतरा है, जिसके कारण कई बार गंभीर स्थिति आ जाती है। इसलिए सब पशु मालिक से मेरा कहना है कि अपने पशुओं को घर पर ही रखें, अपने खेत पर रखें, इधर उधर बाजारों और गलियों में ना छोड़ें। इससे उनके स्वास्थ्य पर जो विपरीत प्रभाव पड़ रहा है, साथ ही जो आवागमन है वो भी बाधित हो रहा है, कई वाहनों की दुर्घटना भी हो रही है।
इसलिए सभी पशु मालिक अपने पशुओं को घर पर ही रखें। अगर पशु को कोई जनहानि होती है तो इसके जिम्मेदार कौन होंगे, इसको लेकर जमरा ने कहा कि पंचायत स्तर पर यह देखना होगा कि पंचायत अपने स्तर से यह तय कर सकती है कि जो पशु मालिक है उनको पशुओं को घर व चारागाह स्थान पर रखने के लिए सूचना पत्र देकर पशु मालिकों को अपने पशुओं को इधर उधर ना और रोड पर अनावश्यक ना छोड़ने की हिदायत दे सकती है। यह पंचायत की जिम्मेदारी होती है।